माता दी, स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको बताऊंगा, अगर अष्टमी व नवमी को आपको यह संकेत दिखाई देते हैं तो आपकी पुत्र धन की मनोकामना पूरी होने वाली है। माता दुर्गा आपके ऊपर प्रसन्न है। दोस्तों, जब भी इंसान का शुभ या अशुभ समय आता है तो उन्हें संकेत नजर आने लग जाते हैं। अक्सर आपने देखा होगा कि बहुत से ऐसे लोग होते हैं, जब भी उनका शुभ समय आने वाला होता है तो उनके अंग फड़कने लग जाते हैं या घर में ऐसे शगुन दिखने लग जाते हैं जिससे वह अंदाजा लगा सकते हैं। संसार में सत्तर परसेंट लोग ऐसे हैं जिनको शुभ संकेत या अशुभ संकेत के बारे में समय से पहले ही पता चल जाता है। अगर आप navratri में माता दुर्गा की आराधना करते हैं, घर में खेतरी बीजते हैं, तो आपको इन संकेतों के बारे में अवश्य जानकारी चाहिए। दोस्तों, इसी प्रकार की आप जानकारी चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को जरूर दबाएं मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। navratri में माता आपके ऊपर प्रसन्न है या रुष्ट है, इससे इन संकेतों के बारे से आप आसानी से समझ सकते हैं। अगर आपको यह संकेत नजर आते हैं तो आप समझ सकते हैं कि माता आपके ऊपर प्रसन्न है। दोस्तों, नंबर वन, navratri की अष्टमी को अगर आपके सुबह के समय अचानक चार बजे आंख खुल जाती है तो यह बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। ब्रह्म मुहूर्त में जो व्यक्ति उठता है, माता की पूजा करता है, उनकी सारी परेशानियां दूर हो जाती हैं। अगर गर्भवती महिला को सुबह के समय माता दुर्गा के सामने ज्योत दिखाई दे तो यह शुभ संकेत माना जाता है। माना जाता है कि दीपक का माता के सामने दिखना बेहद ही शुभ माना जाता है। वही दोस्तों, आप अपनी मनोकामना बोल करके माता की पूजा कर रहे हैं और आपको कलश के दर्शन होते हैं या माता दुर्गा के सामने आपको कलश रखा हुआ नजर आता है तो यह बेहद ही शुभ संकेत माना जाता है। माना जाता है कि जिस व्यक्ति को यह संकेत नजर आए हैं उनका समय जल्दी ही बदलने वाला है। वहीं आप स्वप्न में माता के सामने दीपक जलाते हैं तो यह बेहद ही शुभ माना जाता है। दोस्तों, अगर आपने खेतरी घर में बीजी है और खेतरी हरी भरी है तो यह बेहद ही शुभ माना जाता है। अगर खेतरी ना उगे तो यह अशुभ माना जाता है। आपने खेतरी बीजी है और ज्वारे नहीं निकले हैं तो यह बेहद ही अशुभ माना जाता है। माना जाता है कि आप पर कोई भारी विपदा आने वाली है। वही अगर आप स्वप्न में कंचकों को भोजन कराते हैं तो यह संकेत भी शुभ माना जाता है। माना जाता है कि माता के नौ रूप आपके ऊपर प्रसन्न हैं और आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होने वाली हैं। जब भी इंसान का समय बदलता है तो उसको ये संकेत जरूर नजर आते हैं। दोस्तों, अगर आपके ज्वारे पीले हों तो समझ सकते हैं कि आपके घर में कोई ना कोई परेशानी है। आपको तुरंत ही माता दुर्गा के मंत्रों का जाप करना चाहिए। प्रतिदिन घर में गंगा जल के छींटे लगाने चाहिए।
खेतरी में सिक्का डालना बेहद ही शुभ माना जाता है। अष्टमी वाले दिन जब आप कंचकों को भोजन कराएं, थोड़े से ज्वारे, कलश की सुपारी सिक्का और माता के सामने रखा हुआ सिक्का उसमें बांध करके तिजोरी में रखना चाहिए। ऐसा करने से माता प्रसन्न होती हैं, घर में सुख शांति बनी रहती है। घर के मेन दरवाजे पर गौ का आना बेहद ही शुभ माना जाता है। अगर नवरात्रों में प्रतिदिन बार बार गौ माता आपके घर पर आती है तो समझ लीजिए कि आपका समय बदलने वाला है। कामधेनु माता आपके ऊपर प्रसन्न है और आपके पुत्र धन की मनोकामना पूरी होने वाली है। दोस्तों, जब भी हम कलश की स्थापना करते हैं और नारियल को जब प्रसाद के रूप में हम फोड़ते हैं, अगर साबुत नारियल निकलता है तो यह बेहद ही शुभ माना जाता है। उसमें से प्रसाद के रूप में जरूर ग्रहण करना चाहिए। यह बेहद ही शुभ है। अगर आपने माता के सामने कलश रखा है, उसमें से जल सूख जाता है तो दोस्तों यह बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। माना जाता है कि वरुण देव ने आपकी पूजा स्वीकार कर ली है, माता ने आपकी पूजा स्वीकार कर ली है और आपका समय जल्दी ही बदलने वाला है। अगर आप माता दुर्गा की पूजा कर रहे हैं, अचानक उनके हाथ से फूल आपकी झोली में गिरता है तो यह बेहद ही शुभ माना जाता है। या माता के हाथ में आपने ज्वारे रखे और वह आपकी तरफ गिर जाते हैं तो समझ लीजिए कि आपका समय बदलने वाला है। ऐसे बहुत सारे संकेत होते हैं जिससे आप आसानी से जान सकते हैं कि माता दुर्गा आप पर प्रसन्न है। वहीं आपके कान में सुबह के समय शंख या घड़ियालों की ध्वनि पड़ती है तो यह भी शुभ माना जाता है। तो इस वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माता दी।